चैप्टर फोर्टीन मैंशुरेशन वर्कशिट सिक्स करेंगे हम आज तो इससे पहले सबसे पहले मैं आपको फॉर्मॉले बता देता हूँ कि इसमें कौन-कौन से फॉर्मॉले यूज होंगे यह सिलिंडर से रिलेटिड वर्कशिट है जैसे यह हमारे पास एक सिलिंडर है यह इसकी हाइट है और यह इसका क्या है रेडियस है ठीक है अब हमें निकालना क्या क्या है इसमें पहले तो निकालना भी वोल्म volume of cylinder क्या होता है volume of cylinder यह आपने याद करना है formula अगर cylinder का volume निकालना हो तो होता है pi r square h ठीक है यह first formula है pi r square h और cut surface area आपको पता है cut surface area क्या होता है exercise में मैंने करवा रखा है 2 pi r h और total surface area क्या होता है cylinder का 2 pi r into r plus h ठीक है ये formula तो पिछली exercise में हम कर चुके है ठीक है तो इस exercise में formula का use होगा volume of cylinder क्या होता है pi r square h और cylinder का यहाँ पर मतलब है solid cylinder ठीक है solid cylinder यानि की बिल्कुल उसमें क्या हो वो जैसे मालो की एक सरिया है अगर हम एक सरिया लेते हैं तो सरिया अंदर से खोकला नहीं है ये बिल्कुल अंदर भी इसके क्या है एकदम से लोहा ही है ठीक है तो इसको बोलेंगे हम solid cylinder क्या बोलेंगे solid cylinder इस type की चीज़ ठीक है और दूसरा एक होता है hollow cylinder hollow का मतलब खोकला अंदर से जो क्या हो खोकला हो यानि की जैसे की pipe ठीक है hollow cylinder को आप pipe भी कह सकते है तो इसका दूसरा formula जो use होगा volume of hollow cylinder कह लो volume of hollow cylinder hollow cylinder कह लो या इसका दूसरा नाम क्या है या pipe कह लो ठीक है pipe जैसे पानी की pipe होती है पानी की pipe से आर पर हम देख सकते हैं जैसे कि ये चीज है मालो ये है तो इसके हम आरपार क्या वही देख सकते हैं ये क्या है खोकला है ठीक है अंदर से क्या है ये खोकला है ठीक है तो इसको ही हम बोलेंगे होलो सिलेंडर ठीक है ये एक सिलेंडर है ऐसे ये सिलेंडर है ऐसे पूरा और ये अंदर से क्या है इसको बोलेंगे हम hollow cylinder और hollow cylinder का आगर volume निकालना हो तो हम लिखेंगे outer volume माइनस इनर वोल्यूम आउटर वोल्यूम माइनस इनर वोल्यूम ठीक है तो outer volume of cylinder minus inner volume of cylinder तो दो formula आप अच्छे से आज कर लो volume of cylinder क्या होता है pi r square h और volume of pipe क्या होता है outer volume of cylinder minus inner volume of cylinder जब question करेंगे आपको यह अच्छे से समझ में आ जाएगा ठीक है अब करते हम question तो इसका first question है find the volume of right circular cylinder volume निकालना है हमें volume का बस formula पताओ न चीए radius of its base base क्या है cylinder का base क्या है एक circle होता है आपको पहले भी मैंने बता रख़ा है कि cylinder जैसे यह cylinder है इसका base क्या है एक circle है और इसका radius दे रहता है यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या है यहां से लेके यहां तक उसकी height कितनी है, ठीक है, height भी गिवन है, 1.5 decimeter, अब यह चीज centimeter में है, यह decimeter में है, आप क्या करोगे decimeter को, centimeter में change करो लो पहले, decimeter है, 1.5 multiply 10, 10 से multiply करते ही, यह किसमें change हो जाएगा, यह हो जाएगा centimeter में change, 15.0 आएगा, यानि कि 15 centimeter, ठीक है, 15.0 का मत 15 centimeter, अब यह भी centimeter में होगी, height भी centimeter में होगी, ठीक है, यह एक क्या था, cylinder था, cylinder का हमें क्या दिया हुए था, radius, radius कितना दिया हुए था, radius दिया हुए था, 7 centimeter, और इसकी height कितनी थी है, 15 centimeter हमने निकाल ली है, अब क्या निकालना है, volume of cylinder, volume of cylinder क्या होता है, pi r square h, formula में रखतो, pi क value 7 है तो 7 multiply 7 multiply 15 ठीक है अच्छी कितना था 15 अब 7 से हो गया 7 cancel 22 7 और 15 की जब multiply की तो हमारे पास answer आ गया 2310 cubic centimeter क्योंकि यह volume है volume किसमे होता है हमेशा cubic में होता है cubic unit में होता है ठीक है next question है area इसका second part है area of base area of base of cylinder देखो यह एक cylinder है इसका base क्या होगा मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ base क्या होगा base होगा इसका एक circle देखो यह cylinder है cylinder का base क्या है निच्चे क्या है base का मतलब यह यह वड़ा देखो अगर यह निच्चे इस पर रख देता हूँ तो यह क्या बन जाएगा एक यह क्या बन जाएगा एक circle बन जाएगा ऐसे एक क्या बन जाएगा एक circle बन जाएगा ठीक है इसका base क्या बन जाएगा एक circle और base का area given है base का area कितना है 154 base का area मतलब circle का area दे रखा है और height दे रखा है cylinder की इस base का area यह निकी circle का area दे रखा है और cylinder की height दे रहे है 1.5 cm जो हमें given है वो लिख लेंगे area of base का है 154 cm area of base यानि की circle का area दिया हुआ है πाई r square होता है और circle का area क्या होता है πाई r square πाई r square equal to 154 πाई की जगा रखो 22 by 7 और r square equal to 154 r की value हमें नहीं पता निकाल लेंगे 22 by 7 इदर multiply कर रहा है उदर जाके क्या कर देंगा यह मतलग reciprocal ले लेंगे इसका 22 multiply है तो निच्चे आजएगा 7 निच्चे है तो उपर आजएगा अब कर देंगे cutting 22 7 जा तो इदर आगा 7 multiply 7 यानि की 49 और इदर आगा r square r square तो हमें चाहिए निया हमें तो r चाहिए तो दोनों तरफ हम ले लेंगे square root square root लिया तो इदर क्या बढ़ेंगे pair बढ़ेंगे 7 into 7 तो आपको पता है 49 का square root क्या होता है 7 होता है तो r क्या आगा हमारे पास 7 आगया ठीक है अब हमारे पास h भी पता है और r भी पता है तो volume of cylinder क्या होता है pi r square h अब रख देंगे 22 by 7 multiply 7 into 7 into क्या आजएगा 1.5 ठीक है 1.5 centimeter था है h की value decimal हटा लो नीचे लगा दिया 10 अब इसकी कर लेंगे हम cutting ठीक है cutting करेंगे तो 7 से 7 और 5 3 जा और 5 2 जा और यह आजएगा ठीक है अब इन तिनों की कर देंगे हम multiply हमारे पास answer आजएगा 231 cubic centimeter तो यह first question तो बिलकुल ही easy था इसमें तो बस हमने formula में value रखनी थी और first का third part है circumference of base base का मतलब circle जो cylinder का जो base होता है वो क्या होता है एक circle होता है यानि कि circle की circumference given है 1.32 meter और height इसकी कितनी है 25 25 centimeter हमने क्या निकालना है हमने इसका क्या निकालना है volume निकालना है circumference of base given है 1.32 यह लिख लिए हमने उसके बाद क्या है circumference कितनी होती है 2 pi r 2 pi r equal to 1.332 यह हमने किसमें change कर लिया centimeter में change कर लिया क्योंकि यह centimeter में था इसलिए 1.32 को जब हम centimeter में change करेंगे meter था 100 से multiply करेंगे जब 100 से multiply करेंगे तो आएगा हमारे पास 132.00 centimeter यानि कि 132 centimeter ठीक है तो यहाँ पे 1.32 की जगा मैंने क्या लिख लिख लिया meter की जगा क्या लिख लिख लिया 132 centimeter ठीक है तो 2 pi r equal to 132 centimeter आब 2 तो 2 है और pi की value है 22 by 7 और r हमें नहीं पता r निकाल लेंगे तो यह उदर जाके होजएगा रैसी प्लोकल होजएगा 132 into 1 by 2 into 7 by 22 अब इसकी कर देंगे हम cutting cutting करके हमारे पास आजएगा 21 r की value क्या आगे हमारे पास 21 h हमारे पास कितना था 25 centimeter बस हमारा question हो गया volume निकालना हमने volume होता है pi r square h यानि कि 22 by 7 multiply 21 multiply 21 ठीक है r की value 21 थी और h कितना था 25 था इसको हम कर लेंगे 6 7 3 जा इन सब की multiply करेंगे तो हमारे पास आजएगा 34650 cubic centimeter यह क्या आगया cylinder का volume बिल्कुल easy question था यह अब second question देखते हैं second question इसका how many cubic meter of earth must be dug out to sink a well 16 meter in depth and 7 meter in diameter अब एक well है हमारे पास कुवा है एक cylinder की shape का होता है कुवा आपको पता है इस तरह का एक कुवा है इसकी जो height है वो दे रखे 16 meter यानि कि जो इसकी depth है और diameter दे रखे 7 meter यहां से लेगे यहां तक पूरा दे रखे 7 meter यानि कि diameter अगर हमें 7 meter दे रखा है तो radius होजेगा इसका half यानि कि 7 by 2 7 by 2 meter इसका दे रखे है radius हमने निकालना है कि इसको मतलब जब इसको खोदा गया तो कितनी how many cubic meter of earth must इसमें कितने cubic meter मिट्टी निकली यानि कि देखो यह मिट्टी थी सारी इसको मिट्टी को बाहर ऐसे खोद गया तो यह कितने cubic meter थी यह मिट्टी यह हमने बताना है यानि कि यह cylinder का volume कितना था सीज़ी सी बात यह है कि हमने क्या निकालना है इस cylinder का volume निकालना है वही मिटि का volume हो जाएगा वही earth का यानि कि earth dug out यानि कि जो मिटि हमने निकाल लिया है वही मिटि का क्या हो जाएगा volume हो जाएगा ठीक है तो h हमें दिर के 16 meter diameter दिर के 2 meter diameter से हम निकालने के radius 7 by 2 meter Earth must be dug out Earth must be dug out का मतलब जितनी हमने आता निकाल ली यानि कि volume of cylinder volume of cylinder क्योंकि जो कुँआ है वो cylinder की shape का है इसलिए volume of cylinder निकाल देंगे pi r square h pi की बालो 22 by 7 r कितना है 7 by 2 into 7 by 2 r square था इसलिए दो बार कर दिया multiply into 16 ठीक है आप क्या करेंगे इसको हम solve करना है cutting बगारा करनी है यह cut गया 7 से 7 ठीक है और यह 2 8 जा और 2 4 जा ठीक है आप इसकी क्या कर देंगे multiply कर देंगे multiply करने से हमारे पास क्या जेगा 616 cubic meter इतनी मिटी जो कुएं को खोदा इतनी मिटी निकाली उस मिटी का volume क्या था 616 cubic meter ठीक है तो हमारे यह दूसरा question भी हो गया इसका third question है water tank is cylindrical in shape एक ऐसे water tank है और वो cylinder की shape का है इसके अंदर कितना पाणी आ सकता है वो हमने निकालना है and diameter of its base diameter दे रखा है यहां से लेकर यहां तक diameter दे रखा है कितना 28 गूरा 28 है तो radius कितना हो जाएगा 28 by 2 यानि कि 14 meter इसका क्या हो जाएगा हमारे पास 14 meter हो जाएगा इसका radius and क्या कहा रहा है 7 meter is deep इसकी height कितनी है 7 meter इसकी height कितनी है 7 meter और radius हमें given है कितना 14 हमने निकाल लिया 14 meter अब कहा रहा है how many kiloliter of water can it hold कितना इसमें पाणी आ सकता है यानि कि इस का इस cylinder का हमने क्या निकालना इस cylindrical tank का volume निकालना है हमने ठीक है और फिर उस volume को हम liter में change कर देंगे volume cubic meter में आएगा cubic meter को हम liter में change कर देंगे तो diameter क्या है given 28 meter radius क्या है radius को diameter को 2 से divide कर दो radius आगा 14 meter height of cylinder कितना है 7 meter तो हमने क्या निकालना है volume of cylindrical tank volume निकाल दो pi r square h होता है 22 by 7 r की value 14 थी 14 multiply 14 into 7 h कितना था 7 अब इसकी कर दो cutting करके multiply करी तो हमारे पास आया 4 3 1 2 4 312 cubic meter इतना इस जो इस tank का क्या था volume था अब इसको हमने liter में change करना है kilo liter का मतलब है 1 kilo liter में होते है 1000 liter 1000 liter देखो जब भी हमने ये point note करो जब भी हमने meter cube को cubic meter को liter में change करना है तो one cubic meter किसके equal होता है one kilo liter के equal होता है बस आपने क्या करना है इस meter cube को हटा कर kilo liter लगा दो यानि कि इसमें कितना पाणी आ सकता है 4,312 किलो लीटर ठीक है यानि कि अगर मैं इसको लीटर में बदलू तो आजेगा 4,3,1,2 किलो लीटर का मतलब है 1,000 लीटर 0,0,0 इतने लीटर इसमें क्या आ सकता है पाणी आ सकता है तो इसने किलो लीटर में ही पुचbecue था है, इसलिए हम किलो लीटर में ही लिखेंगे मीटर लगादो, क्योंकि एक क्यूबिक मीटर में एक किलो लीटर होते हैं ठीक है? तो बस आपने ऐसे ही करना है हमारे पास अंसर आ गया 4312 किलो लीटर fourth question is the radius of base of a cylindrical oil cane is 4 meter radius of base एक cylinder है cylinder का हमें क्या दे रख है जो base है उसका हमें क्या दे रख है radius दे रख है r दे रख है यानि कि cylinder का r हमें given है कितना 4 meter अब आगे करा find its height height हमने find out करनी है and contain 148 kiloliter of oil जब भी आपको kiloliter या litre में दे रख है तो आप ये समझ लो कि वो क्या दे रख है हमें उस cylinder का volume दे रख है तो volume दे रख है किसमें kiloliter में volume कह लो या capacity कह लो capacity हमें किसमें दे रख है volume दे रख है kiloliter में अब kiloliter को हम किसमें change कर लेंगे meter cube में change कर लेंगे अब यभी मैंने बताया था one meter cube कह लो या one kiloliter कह लो बात एक ही है ठीक है तो kiloliter को हटा के हम meter cube लगा सकते हैं तो volume of हमें क्या दे रख है volume of cylinder दे रख है r कितना है 4 meter h हमने find out करनी है हमें क्या दे रख है volume of oil cane volume of oil cane कितना है one zero one four zero eight kiloliter अब kiloliter को हटा दो kiloliter के जगा हम meter cube लिख सकते हैं क्योंकि one cubic meter में one kiloliter होते हैं चाहे ये लिख दो चाहे लिख दो एक ही बात है ठीक है kiloliter को change कर सकते हैं meter cube में और meter cube को हम change कर सकते हैं kiloliter में तो अब ये आ गया इतना one one four zero eight cubic meter अब क्या है वोलिम क्या होता है वोलिम होता है cylinder का pi r square h pi की जगा 22 by 7 रखो r की value है 4 into 4 यानि कि r 4 था r square था तो दो बर multiply कर दिया h को हमने find out करना है h ऐसी रहने दो equal to one four zero eight अब h यहीं रह जाएगा और ये सारा उधर चला जाएगा receiver को ले लेंगे ये उधर जाएगे seven by twenty two हो गया ये four का one by four हो गया और ये four का one by four अब इसको हम कर लेंगे solve जब इसको हमने solve करा cutting की तो हमारे पास आएगा twenty eight meter तो height of cane क्या आगी height of cane आगी cylindrical cane आगी twenty eight meter next question है fifth question है the radius of height of a cylinder are in the ratio radius और height का ratio हमें दे रखा है and its volume is और volume भी दे रखा है radius हमने निकालना है देखो ये ऐसे एक cylinder था cylinder का हमें क्या दे रखा था हमें given है इसका एक तो volume given है ठीक है और क्या given है ratio given है किस-किस का radius और height का radius और height का हमें क्या given है वह हमें ratio given जब भी ratio दे रख्या हो मैंने आपको पताया था इसको 5x माल लेंगे इसको 7x माल लेंगे ठीक है तो यह पहले radius था radius हो जेगा इसका 5x और height हो जेगी 7x ठीक है जब भी ratio बाड़ा question आए तो उसको हम x करके माल लेंगे अगर 5 दे रख्या तो 5x लेलो 7 दे रख्या तो 7x लेलो ठीक है तो let radius 5x और height of cylinder 7x ठीक है हमें और क्या given है volume of cylinder given है लिख लिए हमने volume का formula क्या होता है pi r square h यानि कि pi की value 22 by 7 r square यानि कि 5x multiply 5x क्योंकि r को हमने 5x माना है और h क्या है 7x equal to 550 अब x multiply x multiply x यह हो गया x cube क्या हो गया यह x cube हो गया 7 से हो गया 7 cancel तो इदर रहे गया 22 multiply 5 multiply 5 अब यह उदर जाके कर देगा divide क्योंकि यह सारा multiply हो गया 5 multiply 5 multiply 22 आगा इदर ठीक है आब इसकी कर देंगे हम cutting तो 5 से cutting करेंगे 110 आएगा फिर 5 से cutting करेंगे 22 आजएगा 22 की 22 से cutting करेंगे 1 आजएगा तो x cube equal to 1 आगया x cube equal to 1 हमें तो सिरफ x चाहिए cube को अगर हटाना है तो दोनों तरफ के लिए लेंगे हम cube root cube से cube root हो जाएगा cancel और 1 का cube root 1 ही होता है क्योंकि 1 multiply 1 multiply 1 ठीक है तो इसको 3 पर multiply करेंगे यानि कि 3 के जो triplet बन गया तो इसका cube root में क्या होता है 1 का cube root के आएगा 1 ही होगा तो x की value क्या आगी 1 हमने निकालना है radius radius कितना था 5x इसी 5x में क्या रख दो 1 रख दो 5x यानि कि 5 multiply 1 5 को 1 से multiply करेंगे तो हमारे पास आजएगा 5 और हमने radius ही निकालना था हो तो radius of cylinder क्या आगया 5 cm 20 मेटर